Hello friends, welcome back to my channel kitchen queen Anjana. अभी राखी का त्यौहार आने वाला है तो इस राखी पे मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ पाँच मिनट में बनने वाली बिना गैस जलाए पेड़े की रेसिपी। बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। तो चलिए इस पेड़े की रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो पेड़े की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मिक्सी के जार के अंदर डालेंगे आधा कप यहाँ पे चीनी और फ्लेवर के लिए डालेंगे यहाँ पे दो हरी इलायची। अब हमें यहाँ पे चीनी का बिल्कुल बारीक पाउडर बना के तैयार कर लेना है। ये देखिए पाउडर हमारा बन के तैयार हो चुका है। तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे एक बर्तन और इसके अंदर निकालेंगे यहाँ पे हम एक चम्मच यहाँ पे घी और जो हमने चीनी का पाउडर बना के तैयार किया था वो भी सारा हम इसके अंदर निकाल लेंगे। आप चीनी की जगह यहाँ पे मिश्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर यहाँ पे आप बूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी और चीनी को एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होता है, जो हमारी मिठाई है बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक कप यहाँ पे भुना हुआ चना। इसका छिलका मैंने उतार दिया था। ये इजीली आपको मार्केट के अंदर मिल जाता है। इसे हम मिक्सी के जार के अंदर निकाल देंगे और इसका भी हम बिल्कुल बारीक पाउडर बना के हम तैयार करेंगे। अब चने के पाउडर को भी हम इसी बर्तन के अंदर निकाल लेंगे और तीनों को अच्छे से एक बार मिला लेंगे। ऐसे मैंने और भी पेड़े की रेसिपी मेरे चैनल पे डाल रखी है तो उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके उनको चेक कर सकते हैं। अच्छे से मैंने मिक्स करने के बाद में इसके अंदर डाला है यहाँ पे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है, जो हमारी मिठाई है उसके अंदर खोए जैसा टेस्ट आता है। इसे भी हम इसी के साथ में मिला लेंगे। अब मिठाई के अंदर थोड़ा कलर लाने के लिए यहाँ मैंने इस्तेमाल किया है yellow orange food colour. Colour डालने से क्या होता है, जो हमारी मिठाई है उसके अंदर बहुत ही बढ़िया कलर आता है और दिखने में भी बहुत सुंदर होती है। अब बाइंडिंग के लिए यहाँ पे मैंने इस्तेमाल किया है दूध। तो दूध को मैंने एक बार गर्म करके उसके बाद में ठंडा करके इसके अंदर इस्तेमाल किया है। इसी में मैंने एक चम्मच मलाई का भी इस्तेमाल किया है। थोड़ा थोड़ा करके अंदर, थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर डालते जाएंगे और इसको अच्छे से हम डो फॉर्म में ले आएंगे। आप दूध को एक साथ में नहीं डालें, थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर दूध डालें। तो यहाँ पे टोटल यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप दूध का इस्तेमाल किया है। अच्छे से हम इसको मिलाएंगे और इसको बिल्कुल डो फॉर्म में ले आएंगे। ये देखिए बढ़िया से डो फॉर्म में आ चुका है। तो अब हम इसके पेड़े बनाएंगे। आप चाहें तो इस टाइम पे इसके लड्डू बना सकते हैं या फिर इसकी बर्फी भी सेट कर सकते हैं। तो थोड़ा सा peda हमें तोड़ना है और इसे हम इस तरीके से पेड़े की शेप दे देंगे। सभी पेड़ों को हमें इसी तरीके से बना के तैयार कर लेना है। तो इन्हें हम डेकोरेट करेंगे अभी यहाँ पे चीनी के साथ में। तो आप चाहें तो यहाँ पे नारियल का बुरादा भी ले सकते हैं या फिर कोई ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं, लेकिन इस तरीके से हम इसे चीनी के साथ में डेकोरेट करते हैं तो ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। सभी को हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे।
एक मैं आपको पेड़ा तोड़ के दिखा रही हूँ, तोड़ने से पता चल रहा है कितना बढ़िया और दानेदार पेड़ा हमारा बनके तैयार हुआ है। तो अभी बहुत सारे त्यौहार आने वाले हैं तो इस वाली रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा और ये वाली रेसिपी सभी को बेहद पसंद आएगी। तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी तो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं ऐसी और रेसिपी के साथ।